अगर आप perfect rumali Roti बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। Hello friend, स्वागत है आपका tandoor and fry kitchen में और मैं हूं chef Kadir. दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल वीडियो। अगर आप एक होटेलियर हैं, जिन दोस्तों मेरे होटल में काम करते हैं उनके लिए बहुत ही फायदेमंद वीडियो बनने वाला है। दोस्तों rumali Roti तो हर कोई बना लेता है, लेकिन क्या है, या तो वो बनाने टाइम फट जाता है या तो फिर वो बनने के बाद बिल्कुल रबर के जैसा हो जाता है, जो मज़ा नहीं आता है खाने में। परफेक्ट और टेस्टी rumali Roti बनने के लिए उसका जो डो है, आटा, ये किस तरह से बनता है ये देखना ज़रूरी है। अगर आपने परफेक्ट डो बना लिया तो आप कैसे भी rumali Roti बनाइए, वो बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो आइए इस वीडियो में देख लेते हैं perfect rumali Roti का डो किस तरह से बनकर तैयार होता है। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और हमारा channel tandoor and fry kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
आटे का मशीन हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम डाल देंगे दस के जी मैदा। कुछ लोग खाली मैदे से rumali Roti बना लेते हैं, लेकिन perfect rumali Roti का डो बनाने के लिए इसमें बॉम्बे आटे का मिक्स होना बहुत ही ज़रूरी है। और ये रहा चार के जी बॉम्बे आटा, जिससे roti आपका बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा, रबर के जैसा कभी भी नहीं होगा। और स्वाद अनुसार नमक। ये rumali Roti थोड़ा मिठास होता है, इसके लिए इसके अंदर डालेंगे हम शक्कर, शुगर। और यहाँ पे हमने आठ एग लिया है, जिससे ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और ये रहा मिल्क मेड। मिल्क मेड से roti बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनता है। अगर आप rumali Roti बना रहे हैं तो आपके पास अगर है तो थोड़ा सा मिल्क मेड ज़रूर डालिए, जिससे roti आपका बिल्कुल सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये रहा प्लेन ऑयल, बिना फ्लेवर का हम तेल डालेंगे, जिससे roti हमारा बहुत ज़्यादा देर तक सॉफ्ट रहेगा, बिल्कुल रबर के जैसा नहीं बनेगा। और ये रहा दो लीटर दूध, सफिशेंट पानी डालेंगे और इस मशीन को हम दस मिनट के लिए चालू कर देते हैं। ज़रूरत लगा तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल सकते हैं और एक बढ़िया सा सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। ये देखिए दस मिनट बाद एकदम परफेक्ट हमें मुलायम सा डो चाहिए, बिल्कुल इसी तरह। आप चाहे तो इसे गीले कपड़े से ढककर थर्टी मिनट के लिए छोड़ सकते हैं, या तो फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे इसी तरह छोड़ देते हैं। तीस मिनट के बाद आप देखेंगे बिल्कुल मुलायम सा perfect rumali Roti का डो बनकर हमारा तैयार है, जिससे आप बिल्कुल perfect rumali Roti बना सकते हैं।